Hello students, welcome to AAA Bright Academy. Students, अपनी weekly current affairs series को कंटिन्यू करते हुए आज कवर करेंगे 24 से 30 जनवरी के Current Affairs. सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अच्छे से कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आपसे जुड़े रहना चाहते हैं do subscribe our channel, press the bell icon. So देख लेते हैं पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़। तो पहली न्यूज़ हमारे पास है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार को लेकर। देखिए, आपदा प्रबंधन का मतलब होता है डिजास्टर मैनेजमेंट। हमारी गवर्नमेंट हर साल डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर एक अवार्ड देती है और ये अवार्ड किसके नाम पर है? हमारे बिलव्ड सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पर। तो आपको पता होगा कि सुभाष चंद्र बोस जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को, तो उसी मौके पर ये अवार्ड जो है अनाउंस किए जाते हैं। तो इंडिविजुअल कैटेगरी में ये अवार्ड किसको मिला है? पहला क्वेश्चन तो मेरे पास ये हो गया, ये मिला है डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को। और अगर हम इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में बात करें तो ये अवार्ड मिला है सीड्स को। SEEDS here means sustainable environment and ecological development society. So ये जो सारे पॉइंट्स हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखने लायक हैं। अगर हम बात करें भारत में डिजास्टर मैनेजमेंट का काम कौन करता है, तो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए एक स्पेशल बॉडी काम करती है, NDMA, that is national disaster management authority. NDA नाम की बॉडी, एनडीएमए नाम की बॉडी हमारे पास काम करती है डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर। ओके, इसके बारे में अगर हम बात करें, इसके चेयरमैन हमेशा कौन होते हैं? Prime minister of India. तो कभी भी आपसे ये पूछा जाए कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन कौन है, तो do remember the name कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ही चेयरमैन होंगे, यानी right now prime minister Narendra Modi. देखिए, इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया में कई सारे डिजास्टर आने की पॉसिबिलिटी बनी रहती है। नेचुरल डिजास्टर तो आप समझती हैं, अर्थक्वेक आ गया, सुनामी आ गया, लेकिन हमारे पास कुछ और भी डिजास्टर्स हैं जिनको लेकर इंडिया वनरेबल है और उसके लिए हमारे पास एक एक्रोनिम यूज़ किया जाता है। अगर मैं बात करूँ सीबीआरएन, हमारे पास India is vulnerable to CBRN disaster. अब ये सीबीआरएन क्या है? जैसे केमिकल डिजास्टर है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास बायोलॉजिकल डिजास्टर है, N stand for nuclear disaster. आप मुझे स्टूडेंट कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आर पॉसिबली क्या हो सकता है, आर स्टैंड फॉर व्हाट। अगर मैं बात करूं India is subjected to, India is vulnerable to CBRN disaster, ठीक है, CBRN means chemical disaster, biological disaster, nuclear disaster. R stand for what? So याद रखिएगा R here stand for radiological, R here stand for radiological disaster, R here stand for radiological disaster. Okay, चलिए आगे चलते हैं हमारे पास next, India's largest multi modal logistic park. देखिए भारत में बनने जा रहा है भारत का सबसे बड़ा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क, और ये कहां बनेगा? अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में। क्वेश्चन मेरा ये हो गया। देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा, इंडिया लगातार काम कर रहा है सप्लाई चेन के ऊपर। अब ये सप्लाई चेन का मतलब क्या होता है? सप्लाई चेन का अल्टीमेटली ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि भारत में कोई भी बना प्रोडक्ट हम विश्व के हर कोने में सेल कर सकें, हर कोने तक उसे पहुंचा सकें। तो उसके लिए सप्लाई चेन का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। इसी के चलते आप देखेंगे कि हमारे पास एक इंडिया का largest multi modal logistic park बनाया जा रहा है, कहां पर? अहमदाबाद गुजरात में।
और यहाँ पर आप समझने की कोशिश कीजिएगा, इसको बनाने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है Adani ports and special economic zone limited APSEZ। देखिए ये हमारे पास किसके कंट्रोल में है? गौतम अडानी। गौतम अडानी हमारे पास अडानी ग्रुप के चेयरमैन है। अगर हम बात करें स्टूडेंट पोर्ट्स की और बंदरगाहों की, तो भारत में बंदरगाह और जितने पोर्ट्स हैं और ये लॉजिस्टिक पार्क्स हैं अपना अलग ही रुतबा रखते हैं। इनकी इंपॉर्टेंस आज से नहीं, कई सौ सालों से है। इवन जब पोर्टुगीज भारत पहुंचे, सबसे पहली यूरोपियन पावर जो भारत पहुंची, तो वो भी एक पोर्ट सिटी में पहुंची थी। उस पोर्ट सिटी का नाम था कैलीकट। जब हमारे पास पुर्तगाली भारत पहुंचे तो वो पोर्ट सिटी पहुंचे, उस पोर्ट सिटी का नाम था कैलीकट। आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए आज इस कैलीकट शहर को किस नाम से जाना जाता है जहां पर पुर्तगाली सबसे पहले पहुंचे थे। इस कैलीकट शहर को किस नाम से जाना जाता है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। ओके, सो आज कैलीकट को हम किस नाम से जानते हैं स्टूडेंट, याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, कोझीकोड है, ठीक है, Kozhikode that is in Kerala, ठीक है। सो कोझीकोड के नाम से हम इसको जानते हैं, तो याद रखिएगा, सिंपल सा क्वेश्चन। तो जो पोर्तगाली भारत आए थे, वास्को डी गामा भारत आया था, वो एक पोर्ट सिटी पहुंचा था जिसका नाम था उस समय कैलीकट, आज उसे कोझीकोड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास पीएलआई स्कीम किसके लिए रिलेटेड? देखिए पीएलआई की पहले तो फुल फॉर्म याद रखिएगा, प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। अब ये किसको लेकर हमारे पास गवर्नमेंट ने पीएलआई स्कीम शुरू की है? ये हमारे पास फार्मा सेक्टर को लेकर इंडिया ने पीएलआई स्कीम शुरू की है, जिसमें इंडियन गवर्नमेंट यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेगी लगभग तीन हज़ार सात सौ इकसठ करोड़ रुपए। देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा, PLI here means product linked incentive scheme for the promotion and manufacturing of bulk drugs and API. सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपने यहाँ पे याद रखनी है, एपीआई की full form, active pharmaceutical ingredient. अब ये देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ ये एपीआई का क्या कंसेप्ट है। देखिए इंडिया भारत में फार्मा सेक्टर में बहुत बड़े नाम कमा चुका है। फार्मा में इंडिया नंबर वन कंट्रीज में से एक है जो फार्मा के अंदर बहुत बड़े लेवल पे प्रोडक्शन करते हैं। लेकिन फार्मा इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल होता है उसको हम बोलते हैं एपीआई। फार्मा इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल होता है that is known to be API, active pharmaceutical ingredient, जिसका बहुत बड़ा हिस्सा, मेजोरिटी पार्ट कहाँ से आता है? चाइना से मैन्युफैक्चर होकर आता है। जब हमारी चाइना के साथ प्रॉब्लम हुई ट्रेडिंग को लेकर, अभी आपको पता है चाइना के साथ इशू हुआ, तो भारत गवर्नमेंट को एक डर सताने लगा, इंडियंस को एक डर सताने लगा कि अगर चाइना ने एपीआई की सप्लाई ब्लॉक कर दी तो क्या होगा। तो हम चाहते हैं कि भारत के अंदर ही एपीआई की मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैन्युफैक्चरिंग हो, इसीलिए गवर्नमेंट ने शुरू की है प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। जितना ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे उतना ज़्यादा आपको इंसेंटिव दिया जाएगा, लेकिन गवर्नमेंट चाहती है कि आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम लेवल पर एपीआई की प्रोडक्शन करें, ताकि चाइना से जो एपीआई का इंपोर्ट है, चाइना से जो हम एपीआई का इंपोर्ट है उसको हम डिक्रीज कर सकें, ठीक है। चाइना से जो एपीआई का इंपोर्ट है उसको हम कहीं ना कहीं डिक्रीज कर सकें। चलिए इसी से रिलेटेड मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, आप स्टूडेंट कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि हमारी जो सबसे बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनी है, भारत की जो सबसे बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनी है that is Sun Pharma.
तो सन फार्मा के करंट हेड कौन है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि जो सन फार्मा हमारी फार्मास्यूटिकल कंपनी है, उस फार्मास्यूटिकल कंपनी के करंट हेड कौन है। तो याद रखिएगा इसके जो सीईओ हैं स्टूडेंट वो हैं दिलीप सांघवी। इसका हेडक्वार्टर आपको गुरुग्राम में देखने को मिलेगा, ठीक है। ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनी में से एक है सन फार्मास्यूटिकल या सन फार्मा, और इसके सीईओ कौन है याद रखिएगा दिलीप सांघवी, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट आगे चलते हैं, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। तो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे के बारे में जब मैं बात करता हूँ स्टूडेंट, तो ये ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, ठीक है। और यहां पर आपको मैं एक चीज और बता दूं, पेपर में आपसे international day of girl child भी पूछा जा सकता है, ठीक है। पेपर में आपसे ये भी पूछा जा सकता है international day of girl child, ये हमारे पास कब ऑब्जर्व करते हैं international day of girl child? तो ये हमारे पास ऑब्जर्व किया जाता है इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर को। तो 11 अक्टूबर को हम ऑब्जर्व करते हैं international day of girl child. अब इसी मौके पर देखिए, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे के मौके पर राजस्थान गवर्नमेंट ने एक नया इनिशिएटिव लिया है और यहाँ पर एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं वो, a plant on the name of well nourished daughter. So ये सब कुछ किसके अंडर हुआ है? अंडर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के तहत। सेम मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च की है पंख के नाम से स्कीम। पंख की फुल फॉर्म याद रखिएगा, protection awareness nutrition knowledge and health, ठीक है। पंख की फुल फॉर्म याद रखिएगा, protection awareness nutrition knowledge and health अभियान अंडर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान। तो गवर्नमेंट का जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, उसी के तहत हमारे पास राजस्थान गवर्नमेंट ने और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने अलग अलग स्कीम्स लॉन्च की हैं, जो सीधा सीधा क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं। अभी गवर्नमेंट की फ्लैगशिप स्कीम में से एक स्कीम है हमारे पास बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, ठीक है, जिसको प्रधानमंत्री जी ने खुद लॉन्च किया था। आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए इसको कौन से ईयर में प्राइम मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च किया गया था। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को हमारे पास कौन से ईयर में प्रधानमंत्री के द्वारा लॉन्च किया गया था।
ओके, याद रखिएगा इसको लॉन्च किया था 22 जनवरी 2015, ठीक है। 22 जनवरी 2015 को हमारे पास एक स्कीम लॉन्च की गई थी पानीपत हरियाणा से, और स्कीम का नाम था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, जो गवर्नमेंट की एक फ्लैगशिप योजना में से एक है, ठीक है। तो याद रखिएगा 22 जनवरी 2015 को एक स्कीम लॉन्च की गई थी by the prime minister Narendra Modi, Beti Bachao Beti Padhao Abhiyan, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास नेशनल टूरिज्म डे 2021। तो यहाँ पर आप देखिएगा 24 जनवरी, 25 जनवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं नेशनल टूरिज्म डे। थीम क्या रही? देखो अपना देश। थीम याद रखिएगा, थीम इंपॉर्टेंट है, देखो अपना देश। इंडियन गवर्नमेंट की यहाँ पर एक्सपेक्टेशन है कि हम टूरिज्म को कहीं ना कहीं भारत में बूस्ट कर सकें। इसके लिए कई सारे, अ, हमारे पास प्रोग्राम्स ऑलरेडी ऑनगोइंग है। जैसे हमारे पास एक स्कीम है प्रसाद स्कीम, जिसमें हम रिलीजियस प्लेसेस को as a tourism hotspot develop करेंगे। प्रसाद की फुल फॉर्म याद रखिएगा, pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive. Full form याद रखिएगा, pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive. इसके अलावा स्वदेश दर्शन है, ठीक है, हमारे पास और भी कई सारी adopt a world heritage site schemes हैं, तो कई सारी स्कीम्स ऑनगोइंग है। लेकिन हम वर्ल्ड, हमारे पास tourism day, national tourism day कब ऑब्जर्व करते हैं? 25 जनवरी को। चलिए लगे हाथ एक क्वेश्चन भी आपसे मैं पूछ लेता हूँ। टूरिज्म की जब भी बात होती है तो याद रखिएगा, टूरिज्म को इंटरनेशनल लेवल पर प्रमोट करने के लिए कौन सी संस्था काम करती है? यूएनडब्ल्यूटीओ। टूरिज्म को इंटरनेशनल लेवल पर प्रमोट करने के लिए कौन सी संस्था काम करती है? United Nation World Tourism Organisation. इसे ट्रेड नहीं बोलेंगे, डब्ल्यूटीओ ऑर्गेनाइजेशन अलग है, यूएनडब्ल्यूटीओ अलग है। That is United Nation World Tourism Organisation. आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। Where is the headquarter of United Nation World Tourism Organisation? Okay, याद रखिएगा स्टूडेंट, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है हमारे पास मैड्रिड स्पेन में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? मैड्रिड स्पेन, ठीक है। चलिए जाके चलते हैं हमारे पास नेशनल वोटर्स डे। तो नेशनल वोटर्स डे हमारे पास ऑब्जर्व किया गया स्टूडेंट कब? Same date twenty fifth of January को। वाई? रीजन समझिएगा। नेशनल वोटर्स डे हमारे पास मार्क करता है foundation day of election commission of India. देखिए जब मैं बात करता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, जो भारत में इलेक्शन कंडक्ट कराने का काम करता है, इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 25 जनवरी 1950 को। सो, इसी की याद में हम हर साल ऑब्जर्व करते हैं नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को। देखिए जब भी हम बात करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, तो यहाँ पर याद रखिएगा ये वो एंटिटी है जो भारत में इलेक्शन कंडक्ट कराती है। और थीम जो रही इस बार की वो आप देख लीजिएगा, making our voters empowered, vigilant, safe and informed. तो ये थीम कहीं ना कहीं आपको याद रखनी पड़ेगी, making our voters empowered, vigilant, safe and informed. हाँ जी, क्लियर। और यहाँ पर आप स्टूडेंट एक चीज़ और समझने की कोशिश कीजिएगा, इंपॉर्टेंट हमारे पास जो हो जाती है वो क्या, कि जब भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट पोजीशन होती हैं। एक तो होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, एक कौन होते हैं? चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमारे पास कौन है? Sunil Arora. Chief election commissioner हमारे पास कौन है? सुनील अरोड़ा, ठीक है। और दो होते हैं इलेक्शन कमिश्नर, सुनील अरोड़ा तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, ठीक है। राजीव कुमार, राजीव कुमार एंड सुशील चंद्र, राजीव कुमार एंड सुशील चंद्र। तो ये कुछ नाम हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये तीन नाम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, हमारे पास जो सुनील अरोड़ा है वो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर, राजीव कुमार और सुशील चंद्र कौन है? इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर की, इनका कार्यकाल होता है छह साल और पैंसठ ईयर ऑफ एज, सिक्स ईयर और sixty five year of age, whichever is earlier. छह साल या पैंसठ साल की उम्र जो भी पहले खत्म हो जाए। सैलरी रहती है इनकी कितनी? 2.5 लाख। याद रखिएगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो सैलरी होती है वो कितनी रहती है? 2.5 लाख रुपीस। चलिए क्वेश्चन पूछ लेता हूं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि भारत के पहले फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? Name the first chief election commissioner of India, CEC of India. Name the first chief election commissioner of India. Okay, तो याद रखिएगा फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? Sukumar Sen. Sukumar Sen first chief election commissioner of India, ठीक है। और हमारे पास अगर मैं बात करूं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, इलेक्शन ईसीआई की, तो इसके बारे में कहां मेंशन किया गया है? Article number 324 of the Indian constitution. Article भी अगर आप याद रखना चाहें तो रख सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में कौन सा आर्टिकल बात करता है? आर्टिकल नंबर 324। नेक्स्ट हमारे पास national best electoral practice 2020। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि अभी हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात की, तो यहाँ पर उसी से रिलेटेड एक और हमारे पास न्यूज़ आ जाती है कि national best electoral practice award 2020। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि सबसे बेस्ट कैटेगरी में जो अवार्ड है वो किसको मिला है? दिल्ली को। Delhi achieve the error free electoral roll, increase the number of third gender electors. तो दिल्ली को एक तो अवार्ड मिला है, और दूसरा जब हम बात करते हैं office of chief electoral officer of Meghalaya, तो मेघालय के हमारे पास जो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हैं उनको अवार्ड दिया गया है, और दिल्ली को अवार्ड दिया गया है किसके लिए? For the error free electoral roll के लिए। अब यहां पर आपको मैं बताना चाहूंगा कि एक, एक हमारे पास एनजीओ है जीविका, बिहार बेस्ड एनजीओ है जो पॉवर्टी एलिवेशन का काम करती है। इसने वोटर अवेयरनेस के लिए काम किया था, तो इसको भी स्पेशली ऑनर किया गया है। तो मैं आपसे भी पूछ सकता हूँ जीविका कौन सी स्टेट बेस्ड एक एनजीओ है? तो जीविका बिहार बेस्ड एक एनजीओ है जिसको वर्ल्ड बैंक सपोर्ट करता है, तो इसको अवार्ड मिला है for creating the voter awareness. तो ये सब हमारे पास किससे रिलेटेड है? नेशनल वोटर्स डे से ही रिलेटेड है। तो नेशनल वोटर्स डे के दिन ही ये सब कुछ ऑर्गेनाइज किया गया था। और जैसा कि मैंने आपको बताया, नेशनल वोटर्स डे हमारे पास कब ऑब्जर्व किया जाता है? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को। नेक्स्ट हमारे पास India digital summit 2021। So India digital summit हमारे पास ऑर्गेनाइज किया गया था, फिफ्टींथ एडिशन था हमारे पास, किसके द्वारा? Internet and mobile association of India के द्वारा, ठीक है, internet and mobile association of India के द्वारा। और यहाँ पर इनॉग्रेशन किसने की? रविशंकर प्रसाद, जो मिनिस्टर है हमारे पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के। थीम क्या रही? Atmanirbhar Bharat, start of new decade, ठीक है। सो अभी आप देखिएगा कि गवर्नमेंट ज़्यादातर जो स्कीम्स है वो हमारे पास आ, किसके थ्रू फेस हमारे पास एग्जीक्यूट करने की कोशिश करती है? डिजिटल सिस्टम के थ्रू। तो डिजिटल इंडिया अवार्ड जो हमारे पास दिए गए, digital person of the year किसको अवार्ड दिया गया? संजीव भीकाचंदानी को, ठीक है, संजीव भीकाचंदानी। और digital startup of the year किसको दिया गया? खाता बुक को। खाता बुक के बारे में याद रखना कि रवीश नरेश, ठीक है, रवीश नरेश इसके सीईओ हैं। खाता बुक के सीईओ आपसे पूछे जा सकते हैं। खाता बुक के सीईओ का नाम नोट डाउन कर लीजिएगा, रवीश नरेश, सॉरी, ओके। सो ये चीज़ आप याद रखिएगा। और अमूल को भी चार अलग अलग कैटेगरीज में अवार्ड दिया गया है। देखिए गवर्नमेंट अपनी सारी सर्विसेज भी अब डिजिटल लेवल पे प्रोवाइड करना शुरू कर चुकी है, काफ़ी सारी ऐप्स आपको देखने को मिलती हैं। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूँगा, गवर्नमेंट की ऑल इन वन ऐप, हाँ जी, उस ऐप का नाम बताइए जिसमें हमारे पास गवर्नमेंट की सारी सर्विसेज आपको डिजिटल सर्विसेज एक ही ऐप पे मिलती हैं। हाँ जी, गवर्नमेंट की ऑल इन वन ऐप, जिसको लेकर कई एग्जाम्स में पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। ओके, सो ऐप का नाम है स्टूडेंट याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उमंग ऐप, ठीक है। उमंग ऐप वो ऐप है जिसको ऑल इन वन ऐप कहा जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म भी आपसे किसी एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो इसकी फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ, दैट इज यूनिफाइड, ठीक है, फुल फॉर्म याद रखिएगा, unified mobile app for new age governance, unified mobile app for new age governance. चलिए जी नेक्स्ट न्यूज की तरफ, treaty for the prohibition of nuclear weapon. तो यहां पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, यूएनजीए के नाम से जिसको जानते हैं, और वर्ल्ड पार्लियामेंट भी इसे कहा जाता है। इसमें टोटल मेंबर कितने हैं? 193। याद रखिएगा यूनाइटेड नेशन में कितने मेंबर हैं? 193 मेंबर कंट्री। तो ये एक ट्रीटी लेकर आए, एक समझौता लेकर आए, treaty on the prohibition of nuclear weapons, TPNW। और यहां पर बेसिकली न्यूक्लियर वेपन्स के यूज को ये खत्म करना चाहते हैं through out the world. Although ये ट्रीटी 2017 में अडॉप्ट की गई थी, लेकिन अब यहां पर इस ट्रीटी को फोर्स में लेकर आ चुके हैं। अभी तक आपको बता दूं कि 86 नेशन ने इसके ऊपर साइन कर दिए हैं, और 52 ने इसको रेटिफाई किया है। लेकिन ना ही इंडिया और ना ही जितनी भी न्यूक्लियर वेपन पोजेस करने वाली कोई भी कंट्री इस पर अभी तक साइन नहीं की गया है, ठीक है। हमारे पास जनरली न्यूक्लियर वेपन्स की मैं बात करूं तो पांच तो यूएन के परमानेंट मेंबर, जो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं, US, UK, France, Russia, China, इनके पास कंफर्म न्यूक्लियर वेपन्स है। उसके अलावा इंडिया, पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया और इसराइल के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, ओके। लेकिन किसी ने भी इन, इन कंट्रीज में से जिनका नाम मैंने अभी लिया, कोई भी न्यूक्लियर वेपन सरेंडर करने को तैयार नहीं है। देखिए, जब मैं भारत की बात करता हूँ तो भारत ने भी न्यूक्लियर एनर्जी में और न्यूक्लियर पावर में, न्यूक्लियर वेपन्स में, हर चीज़ में बहुत आगे अपनी जगह बना ली है। उसका काफ़ी हद तक क्रेडिट जाता है father of Indian nuclear programme को। तो father of Indian nuclear programme याद रखिए किसे कहा जाता है? Homi Jehangir Bhabha. Father of Indian nuclear programme किसको कहा जाता है? होमी जहांगीर भाभा को, ठीक है। Is known to be father of Indian nuclear programme. अगर पेपर में क्वेश्चन कभी आ जाए, एक और बहुत ही interesting question, father of nuclear physics, ये भी क्वेश्चन कई बार देखने को मिल जाता है। Father of nuclear physics throughout the world, तो ये किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है अर्नस्ट रदरफोर्ड को। किसको कहा जाता है? अर्नस्ट रदरफोर्ड, जिन्होंने रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट हमारे पास कंडक्ट किया था। अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है, क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप बताइएगा कि किसको कहा जाता है father of nuclear bomb, who is known as father of nuclear bomb, who is known as father of nuclear bomb. Okay, तो आंसर याद रखिएगा student, father of nuclear bomb किसे कहा जाता है? जे रॉबर्ट ओपनहाइमर को, ठीक है। J Robert Oppenheimer, he is known to be father of nuclear bomb. Okay, next हमारे पास Michael and Sheila Held prize 2021, ठीक है। देखिए यहाँ पर निखिल श्रीवास्तव जो इंडियन मैथमेटिशियन है उनको मिला है Michael and Sheila Held prize 2021, जो मैथमेटिशियंस को दिया जाने वाला अवार्ड है। इन्होंने ये अवार्ड शेयर किया है, निखिल श्रीवास्तव ने ये अवार्ड शेयर किया है हमारे पास दो अदर मैथमेटिशियन जिनका नाम है एडम डब्ल्यू मार्कस और डैनियल एलन स्पिलमैन के साथ, ठीक है। तो ये हमारे पास इंडियन को दिया गया है तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पर ये अवार्ड किस लिए दिया गया? इन्होंने क्वेश्चन सॉल्व किए थे कैलिडनसन सिंगर प्रॉब्लम को लेकर और रामानुजम ग्राफ को लेकर। देखिए रामानुजम का नाम आज भी आपको जब भी मैथमेटिक्स की बात होती है हर कहीं ना कहीं दिखाई दे जाता है। श्रीनिवास रामानुजम भारत के ग्रेट मैथमेटिशियन, और इन्हीं के नाम पर हम हर साल ऑब्जर्व करते हैं 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे। भारत में जो मैथमेटिक्स डे है वो हमारे पास श्रीनिवास रामानुजम की याद में ऑब्जर्व किया जाता है हर साल 22 दिसंबर को। तो यहां पर आप याद रखिएगा Michael and Sheila Held prize 2021 किसको मिला है, किस इंडियन को मिला है? निखिल श्रीवास्तव को। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन भी पूछ लेता हूं, अभी रिसेंटली दिसंबर में रामानुजम के नाम पर हमने एक अवार्ड दिया था हमारे पास, अ, 2020 Ramanujan prize for young mathematician. तो ये अवार्ड किसको दिया गया था? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। 2020 Ramanujan prize for young mathematician किसको दिया गया था? ओके, अवार्ड दिया गया था हमारे पास डॉक्टर कैरोलिना, सॉरी थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गई। सो अवार्ड हमारे पास दिया गया था डॉक्टर कैरोलिना को, ठीक है। और ये कहाँ से थी? शी इज फ्रॉम ब्राजील, ठीक है। सो इनको दिया गया था हमारे पास 2020 Ramanujan prize for young mathematician, ठीक है। तो ये सीधा सीधा क्वेश्चन हमारे पास आपसे कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास women chairperson of B triple C. तो देखिए जस्टिस फॉर्मर जज हमारे पास गीता मित्तल को यहाँ पर चेयरपर्सन बनाया गया है ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट काउंसिल का, बी ट्रिपल सी का। पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई वुमेन चेयरपर्सन है इस काउंसिल की। इस काउंसिल का काम क्या रहता है? जो भी हमारे पास, अ, कंप्लेंट्स आती हैं ब्रॉडकास्टिंग को लेकर, नॉन, अ, अ, न्यूज़ चैनल से, non, uh, news channel, new, news group channel से, तो उनको कहीं ना कहीं हैंडल करने के लिए ये जो एजेंसी है वो काम करती है, ठीक है। ये एजेंसी जो काम करती है, अगर हम, मैं बात करूँ जस्टिस गीता मित्तल की, तो इससे पहले जस्टिस गीता मित्तल हमारे पास काम कर चुकी हैं। कहाँ पर ये काम कर चुकी हैं? As a first women chief justice of Jammu Kashmir high court, ठीक है, जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट, ये आप याद रखिएगा। अगर स्टूडेंट यहाँ पर बात करें, एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी ये ब्रॉडकास्टिंग को लेकर बात हो रही है, तो एक टीआरपी नाम की चीज़ होती है। आपने सुना होगा कि अभी अर्नब गोस्वामी और उनके रिपब्लिक टीवी के ऊपर टीआरपी को लेकर कई सारे सवाल खड़े हुए थे। तो आपको मैं बताना चाहूँगा, एक, एक संस्था है जो टीआरपी की, अ, जो लिस्ट है वो रिलीज़ करती है, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म है हमारे पास B A R C, broadcast audience research council, ठीक है। फुल फॉर्म याद रखिएगा, B A R C, broadcast audience research council. तो ये वो संस्था है जो रिलीज करती है टीआरपी की लिस्ट, और इसी के फॉर्मर चेयरमैन की जो चैट्स थी वो हमारे पास लीक हुई थी। किसके साथ, किसके साथ लीक हुई थी चैट्स हमारे पास? अर्नब गोस्वामी के साथ। उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा इशू भी हमारे पास देखने को मिला था। तो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा कि राइट नाउ बीएआरसी के चेयरमैन कौन है, ठीक है। सो ये भी हमारे पास एक क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एक तो ये याद रखिएगा, दो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए। पहला क्वेश्चन, इंडिया में टीआरपी की जो रिपोर्ट है वो कौन रिलीज करता है? उस संस्था का नाम है BARC, that is broadcast audience research council. और राइट नाउ उसके चेयरमैन कौन है? पुनीत गोयंका। बीएआरसी के करंट चेयरमैन कौन है? पुनीत गोयंका।
इसके बारे में याद रखना, एक इंपॉर्टेंट संस्था, इसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और अभी हमारे पास न्यूज क्या आई है कि broadcasting content complaint council B triple C, उसके हमारे पास चेयरपर्सन किसको अपॉइंट किया गया है? जस्टिस गीता मित्तल को। और ये पहली वुमेन चीफ जस्टिस थी जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की। चलिए मैं आपसे पूछ लेता हूं कि name the first women, name the first women to become a chief justice of any high court in India, any state high court in India. जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। हाँ जी, first women to become a chief justice of a state high court in India. तो हमारे पास स्टूडेंट करेक्ट आंसर है लीला सेठ। जी हाँ, लीला सेठ जो है she is the first women to become a chief justice of a high court. और ये हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस बनी थी। पहली बार हमारे पास ये रिकॉर्ड इन्होंने सेट किया था। नेक्स्ट हमारे पास बायलेटरल एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 21। तो स्टूडेंट हमारे पास ध्यान से सुनिएगा, एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर बताना चाहूँगा। इंडियन एयरफोर्स और हमारे पास French air and space force. पहले तो आपको ये भी याद रखना पड़ेगा, फ्रांस ने अपनी एयरफोर्स का नाम बदल के रख दिया French air and space force. तो इन्होंने मिलकर एक एक्सरसाइज कंडक्ट की, बायलेटरल एयर एक्सरसाइज, जिसका नाम दिया गया था एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 21, E X D K 21, जो कि कहाँ हुई थी हमारे पास एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर में। कहाँ हुई थी हमारे पास एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर में हमारे पास ये एक्सरसाइज देखने को मिली। इसमें खास बात क्या थी कि रफेल का पार्टिसिपेशन भी हमें देखने को मिला। दोनों साइड से रफेल फाइटर प्लेन ने पार्टिसिपेट किया। और आप जानते हैं कि जो रफेल फाइटर प्लेन है वो एक फ्रांस मेड फाइटर प्लेन है, जिसको फ्रांस की कंपनी डसो एविएशन बनाने का काम करती है। आपको मैं बता दूं स्टूडेंट, इन्होंने इससे पहले इंडिया और फ्रांस ने स्काईरो स्काई रोस नाम से एक एक्सरसाइज कंडक्ट की थी, वो भी आप याद रखिएगा जनवरी में। जोधपुर में भी हमारे पास ये ये भी जोधपुर में हमारे पास एक्सरसाइज कंडक्ट की गई थी। तो कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि इंडिया जो है अपनी एयरफोर्स कैपेबिलिटी को बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रहा है, और इसी के चलते इंडिया जो है यहाँ पर ऐसी bilateral exercise time to time conduct करता रहता है। और आपको ये भी याद रखना पड़ेगा कि इंडिया में जो रफेल फाइटर प्लेन आ रहे हैं वो कहाँ कहाँ पे हमारे पास बेस उनका बनाया जाएगा, अंबाला एयरफोर्स स्टेशन और हाशीमारा वेस्ट बंगाल, इन दो जगहों पर हमारे पास जो आपके फाइटर प्लेन है, रफेल फाइटर प्लेन है, उनको एज अ बेस बनाकर रखा जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि एक्सरसाइज डी के ट्वेंटी वन या डेजर्ट नाइट 21 इंडिया ने किस कंट्री के साथ कंडक्ट की? So that is India and France. और फ्रांस अपनी एयरफोर्स का नाम बदल के रख चुका है France air and space force. तो अब बहुत से कंट्रीज में एक ट्रेंड शुरू हो चुका है कि एक स्पेस फोर्स नाम से एक अलग एंटिटी एस्टेब्लिश की जाए। जैसे नेटो ने, हमारे पास नेटो जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा डिफेंस ग्रुप है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसने भी अपना एक स्पेस सेंटर बनाने की बात कही है जो स्पेस वॉरफेयर को लेकर काम करेगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि नेटो अपना स्पेस सेंटर कहां पर एस्टेब्लिश कर रहा है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन अपना स्पेस सेंटर कहां पर एस्टेब्लिश कर रहा है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए।
ओके, करेक्ट आंसर मेरे पास रैमस्टीन जर्मनी। तो जी हाँ, याद रखिएगा नेटो जो कि विश्व का सबसे बड़ा मिलिट्री ग्रुप है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उसने फैसला किया है कि वो हमारे पास एक, अ, अपना एक स्पेस सेंटर एस्टेब्लिश करेगा जो स्पेस वॉरफेयर के लिए काम करेगा। और ये हमारे पास कहाँ पर एस्टेब्लिश किया जाएगा? ये हमारे पास एस्टेब्लिश किया जाएगा रैमस्टीन जर्मनी में। ओके, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे पास आ जाता है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास Amit Shah launched Ayushman CAPF scheme. तो अमित शाह जो हमारे होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक स्कीम लॉन्च किया Ayushman CAPF scheme for the personnel of central armed police forces. देखिए सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस की जब मैं बात करता हूं तो यहां पर NSG, national security guard, Assam rifles, CAPF, इन सबको कवर, इंश्योरेंस कवरेज दी जाएगी अंडर आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। फुल फॉर्म याद रखिएगा A B P M J Y, that is Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. इस स्कीम के तहत क्या कहा जाता है? इस स्कीम के तहत गवर्नमेंट जो है आपको और आपकी फैमिली को 5 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है सालाना, ईयरली। ठीक है, अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? To provide health insurance of rupees 5 lakh to the family, okay, per year, प्रति ईयर। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। और बहुत बड़ी स्कीम है हेल्थ सेक्टर की जब मैं बात करता हूँ। एनएसजी की बात करूँ स्टूडेंट, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की, तो ये हमारे पास 1986 में एस्टेब्लिश हुई थी। स्पेशल डिवीजन है जिसका काम मेनली क्या रहता है हमारे पास, इसका काम हमारे पास मेनली रहता है कि जनरली जो हमारे पास वीवीआईपी सिक्योरिटी है या जो इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं उनको कहीं ना कहीं मैनेज करना। ठीक है, और चलिए जी, हमारे पास अगर हम बात करें यहाँ पर असम राइफल की, तो असम राइफल सबसे ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री राइफल है हमारे पास, पैरामिलिट्री 1835 में। याद रखिएगा, भारत में कभी भी क्वेश्चन आ गया कि ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री डिवीजन कौन सी है, तो याद रखिएगा Assam rifle oldest paramilitary division है जो कि 1835 में अंग्रेजों के द्वारा एस्टेब्लिश की गई थी, oldest paramilitary division in India. NSG तो हमारे पास लेटर ऑन एस्टेब्लिश किया गया था 1986 में। ठीक है, तो ये हमारे पास वीआईपी सिक्योरिटी की काम, के लिए काम करता है और असम राइफल इंसर्जेंसी को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास कहीं ना कहीं काम करती है। तो अगर मैं बात करूं एनएसजी की, एनएसजी के करंट डायरेक्टर हैं सुरजीत सिंह देसवाल और असम राइफल के जो हेड हैं वो हैं सुखदीप सांगवान। चलिए वो तो हमारे पास हो गया। अब मैं आपसे एक इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। हमारे पास देखिए इस, इस स्कीम को मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की, एक संस्था जिसका नाम है एनएचए, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। इस ऑर्गेनाइजेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को मैनेज करना। इसके नए सीईओ किसको अपॉइंट किया गया है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। Who is appointed as new CEO of National Health Authority? Who is appointed as national C, new CEO of National Health Authority?
Okay, so national health authority के नए सीईओ किसको अपॉइंट किया गया है? आर एस शर्मा को। जी हाँ, याद रखिएगा, R S Sharma appointed as new CEO of National Health Authority. Okay, चलिए जी नेक्स्ट हम आगे चलते हैं। हमारे पास International Film Festival of India 2021। So fifty one, fifty first International Film Festival of India कहाँ हुआ? पणजी गोवा में। याद रखिएगा International Film Festival of India हर साल गोवा में ही ऑब्जर्व किया जाता है। तो यहाँ पर आप समझिएगा स्टूडेंट, इनटू द डार्कनेस एक, एक हमारे पास डेनिश मूवी थी, उसको मिला है गोल्डन पीकॉक अवार्ड। जो यहाँ पर सबसे हाईएस्ट अवार्ड होता है वो होता है गोल्डन पीकॉक अवार्ड। किसको मिला है? इनटू द डार्कनेस को। और यहाँ पर हर साल एक कंट्री फोकस कंट्री के रूप में हमारे पास काम करती है। तो इस बार बांग्लादेश फोकस कंट्री के रूप में थी क्योंकि बांग्लादेश ऑब्जर्व कर रहा है fiftieth anniversary of its independence. ठीक है, फिफ्टियथ एनिवर्सरी ऑफ इंडिपेंडेंस हमारे पास कौन ऑब्जर्व कर रहा है? Bangladesh. So that's why Bangladesh को यहाँ पर एक हमने, अ, यहाँ पर एक्नॉलेज करते हुए यहाँ पर फोकस कंट्री के रूप में कंसिडर किया। एक चीज और समझिएगा, विश्वजीत चटर्जी, इनको Indian personality of the year award के साथ नवाजा गया। ठीक है, तो ये भी मैं पूछ सकता हूँ International Film Festival of India में किसको हमारे पास नवाजा गया as Indian personality of the year award. तो ये सारे क्वेश्चन जो हैं सीधे सीधे कहीं ना कहीं आपसे पूछे जा सकते हैं। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। दादा साहब फाल्के जो है उनको कहा जाता है फादर ऑफ इंडियन सिनेमा। ठीक है, याद रखिएगा एक क्वेश्चन पहले तो आपको एक क्वेश्चन मैं पहले खुद बता रहा हूं फिर आपसे पूछूंगा। दादा साहब फाल्के को कहा जाता है फादर ऑफ इंडियन सिनेमा क्योंकि ये, अ, लेकर आए थे भारत की पहली मूवी राजा हरीशचंद्र। ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि राजा हरीशचंद्र नाम की जो मूवी है वो कौन से ईयर में हमारे पास आई थी जिसको दादा साहब फाल्के ने डायरेक्ट किया था। राजा हरीशचंद्र जो मूवी है वो कौन से ईयर में हमारे पास आई थी जिसको हमारे पास दादा साहब फाल्के ने डायरेक्ट किया था, released in which particular year. तो याद रखिएगा ये हमारे पास 1913 में, 1913, 1913 में भारत की पहली मूवी हमारे पास दादा साहब फाल्के लेकर आए थे जिसका नाम था Raja Harishchandra. That's why is known to be father of Indian cinema. और यहाँ पर ऑब्जर्व किया गया International Film Festival of India कहाँ पर? पणजी गोवा में। नेक्स्ट न्यू, न्यूज ट्रेंड, बड़ी ही खतरे की एक घंटी हमारे पास यूएन ने बजा दी है। तो यूएन की एक तो पहली बात याद रखेगा, यूएन यूनिवर्सिटी है, यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी की तरफ से एक रिपोर्ट आई है किसको लेकर, हमारे पास ageing water storage infrastructure and emerging global risk. तो इस रिपोर्ट में इन्होंने वर्ल्ड के जो बूढ़े होते हुए डैम हैं, जिनकी एज बहुत ज़्यादा हो चुकी है, 50 साल या 100 साल से पुराने जो डैम्स हैं उनके बारे में बात की है कि ये डैम कभी भी टूट सकते हैं और ये पूरे विश्व के लिए खतरा बने हुए हैं। विश्व में हज़ारों की तादाद में डैम्स हैं और इनमें से बहुत सारे डैम 50 साल से ज़्यादा पुराने हो चुके हैं। अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में बहुत सारे डैम 50 ईयर्स से ज़्यादा हमारे पास ओल्ड हो चुके हैं। देखिए इंडिया की अगर मैं बात करूँ टू बी प्रिसाइज तो एक हज़ार एक सौ।
डैम जो है वो 50 साल से ज़्यादा उनकी एज हो जाएगी 2025 तक, तो अपने आप में खतरे की घंटी, ठीक है। और यहाँ पर आप स्टूडेंट ध्यान से सुनिएगा, जो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताने जा रहा हूँ कि दो क्वेश्चन आपको इंटरेस्टिंग बताता हूँ मैं, कि एक तो यूएन यूनिवर्सिटी के बारे में याद रखना, ये कहाँ पर है, टोक्यो जापान में। टोक्यो जापान में आपको देखने को मिलेगी यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी। पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है, आईबीपीएस के पुराने एग्जाम से हमारे पास क्वेश्चन आया हुआ है कि हमारे पास यूएन यूनिवर्सिटी कहाँ पर है, तो दैट इज इन टोक्यो। उसके अलावा जो चीज़ आप याद रखेंगे कि भारत के जिस डैम के बारे में इन्होंने स्पेशली मेंशन किया है that is Mullaperiyar, Mullaperiyar dam, ठीक है। तो ये हमारे पास डैम 1895 में ऑपरेशनल हो गया था। कैन यू इमेजिन, 1895 का बना हुआ ये डैम है, ये आज भी हमारे पास चल रहा है, लेकिन अब इसमें कहीं ना कहीं खतरा ज़रूर है, कभी भी ये डैम हमारे पास लोगों के लिए प्रॉब्लम खड़ी कर सकता है। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि जो मुल्ला परियार डैम है, मुल्ला परियार डैम भारत के किस राज्य में स्थित है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। मुल्ला परियार डैम भारत के किस राज्य में स्थित है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। ओके, मुल्ला परियार डैम आपको देखने को कहां पर मिलेगा? मुल्ला परियार डैम आपको देखने को मिलेगा केरला में। मुल्ला परियार डैम आपको कहां पर देखने को मिलेगा? केरला में, ठीक है, केरला में देखने को मिलेगा ऑन परियार रिवर, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि 1895 से ये डैम बना हुआ है और काफ़ी टाइम से इसकी रिपेयर नहीं हुई है, और इसी वजह से हमारे पास क्या है कि ये हमारे पास एक खतरे की घंटी है, क्योंकि कभी भी ये डैम प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं वर्ल्ड के सबसे बड़े डैम की, तो लगे हाथ में आपको ये बता देता हूं कि वर्ल्ड का जो सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डैम, मतलब कि जो सबसे ज़्यादा बड़े लेवल पे पानी की स्टोरेज करता है, वो है थ्री गोर्जस डैम। ये भी आप याद रखिएगा, वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो डैम है वो है थ्री गोर्जस डैम। ये आपको कहां पर देखने को मिलेगा? ये देखने को मिलेगा आपको चाइना में। ऐसा भी कहा जाता है कि अगर मैन मेड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो ये सबसे बड़े प्रोजेक्ट्स में से एक है थ्री गोर्जस डैम, जो कि कहां है? चाइना। नेक्स्ट हमारे पास world fastest growing mature tech system. तो यहां पर आप देखिएगा स्टूडेंट कि Deal Room Corporation data analysed by London partner has released Bengaluru emerge as world fastest growing mature tech ecosystem. तो यहाँ पर बेंगलोर को यहाँ पर वर्ल्ड का fastest growing mature tech ecosystem यहाँ पर नंबर वन रैंक मिली है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिएगा कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट लगातार तेजी से बढ़ती हुई देखने को मिली, ठीक है। और यहाँ पर आप देखिएगा 1.3 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट हुई थी 2016 में, और 2020 में बात करूँ तो 7.2 बिलियन।
इस लिस्ट में सेकंड नंबर पे है लंदन, थर्ड पे है म्यूनिक, ठीक है, फिर बर्लिन, फिर पेरिस। आप याद रखिएगा टॉप टेन में इंडिया का एक और शहर है जिसका नाम है मुंबई, जो कि सिक्स प्लेस पे है। तो बेंगलुरु कर्नाटक फर्स्ट प्लेस पे है। और नो डाउट आप देखिएगा, अभी जैसे हमने पिछले लेक्चर्स में बात की थी कि टेस्ला ने भारत में अपना पहला research and development centre R and D centre बनाने की बात की थी, तो टेस्ला ने अपना रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर कहाँ बनाने की बात की थी, तो अगेन बेंगलुरु। और बेंगलुरु को कहा जाता है सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया। याद रखेंगे बेंगलुरु को कहा जाता है Silicon Valley of India. Bengaluru is also known as Silicon Valley of India. Okay, तो ये सारे क्वेश्चंस जो हैं आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास launching of 143 satellite in a single launch. देखिए स्टूडेंट, एक अपने आप में रिकॉर्ड बन चुका है, याद रखिएगा। हमारे पास स्पेस एक्स बहुत तेजी से नए नए कीर्तिमान स्थापित करते जा रही है, नए नए रिकॉर्ड बनाती जा रही है। तो इन्होंने 143 सैटेलाइट्स को सिंगल मिशन में लॉन्च कर दिया और इसरो का रिकॉर्ड ब्रेक किया। इससे पहले रिकॉर्ड इसरो के नाम था, इसरो ने हमारे पास 104 सैटेलाइट्स को लॉन्च किया था, ठीक है, 2017 में। तो इस रिकॉर्ड को हमारे पास ब्रेक कर दिया स्पेस एक्स ने और फाल्कन 9 रीयूजेबल रॉकेट का इन्होंने यूज किया। आप याद रखेंगे इनके रॉकेट का नाम क्या है, फाल्कन 9, जिस रॉकेट को ये बार बार यूज करते हैं रीयूजेबल रॉकेट, और इसको यूज किया गया था केप कनावल स्पेस स्टेशन, जो कि कहाँ है, फ्लोरिडा यूएसए। तो यह भी याद रखिएगा, हमारे पास Cape Canaveral space station, space force station कहाँ है, फ्लोरिडा यूएसए में। अब देखिए स्टूडेंट, स्पेस एक्स की जब मैं बात करूं, ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो एलोन मस्क की गाइडेंस में काम करती है। और एलोन मस्क आपको पता ही है कि बहुत ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक विजन के साथ काम करने वाले व्यक्ति हैं। तो एलन मस्क हमारे पास सीईओ हैं स्पेस एक्स के। पहले तो आपको मैं ये बता दूं कि सीईओ हैं स्पेस एक्स के और विश्व के सबसे रिचेस्ट पर्सन है, सबसे अमीर व्यक्ति। इसी तरह से अगर मैं बात करूं विश्व के जो दूसरे सबसे रिचेस्ट पर्सन है वो है जेफ बेजोस, ठीक है। तो वो कहाँ पीछे रहने वाले हैं, तो उन्होंने हमारे पास एक, उन्होंने भी एक कंपनी बनाई हुई है स्पेस को लेकर, जो स्पेस को लेकर काम करती है, जिसका नाम है ब्लू ओरिजिन। याद रखिएगा, हमारे पास एलोन मस्क ने भी एक कंपनी बना, सॉरी जेफ बेजोस ने भी एक कंपनी बनाई हुई है स्पेस को लेकर, उस कंपनी का नाम है ब्लू ओरिजिन। और हमारे पास स्पेस एक्स जो है उसके बारे में तो आप याद ही रखिएगा। और स्पेस एक्स का एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट क्या चल रहा है, याद रखिएगा, स्पेस एक्स का प्रोजेक्ट चल रहा है हमारे पास स्टारलिंक प्रोजेक्ट। ये भी मैं आपको बता दूं, स्पेस एक्स का सबसे एम्बिशियस प्रोजेक्ट क्या चल रहा है, स्टारलिंक प्रोजेक्ट। याद रखिएगा, ये स्पेस एक्स का प्रोजेक्ट है जिसमें वो पूरे विश्व में इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं, high speed internet services with the help of satellites. तो यहां पर आप याद रखिएगा, यहां पर राइड शेयर नाम से एक प्रोग्राम लॉन्च किया था इन्होंने, किसने, स्पेस एक्स ने। तो ये सारे क्वेश्चंस हमारे पास हो जाते हैं और इसका मतलब स्पेस एक्स बहुत ज्यादा न्यूज में है। तो चलिए आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूं, where is the headquarter of SpaceX? SpaceX का हेडक्वार्टर आपको कहां देखने को, कौन से शहर में देखने को मिलेगा? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए।
सो स्पेस एक्स का हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? कोलंबिया यूएसए में, ठीक है। स्पेस एक्स का हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? कोलंबिया यूएसए में। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। पीएम राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021, 32 बच्चों को हमारे पास इस बार दिया गया है राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार आप याद रखिएगा 32 चिल्ड्रंस को दिया गया है। इसमें से कुछ दो नाम मैंने हाईलाइट किए हैं। एक तो है चिराग भंसाली, 16 साल के हैं ये, और इन्होंने एक मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप की है स्वदेशी टेक, ठीक है। उसके अलावा वीर कश्यप, इन्होंने अवार्ड मिला है बोर्ड गेम के लिए, board game that is Corona Yuga. तो ये दोनों बच्चों के नाम आप जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन इनके ऊपर आने के possibility as compare to other ज़्यादा बनती है। और टोटल याद रखिएगा कितने बच्चों को हमारे पास राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला है, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, that is 32 चिल्ड्रंस। आगे चलते हैं student, important, the most important news of the last week, Padma awards. देखिए पद्म अवार्ड गवर्नमेंट की तरफ से दिए गए हैं, तीन कैटेगरीज में पद्म अवार्ड दिए जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री, ठीक है। पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री, ये पद्म अवार्ड्स हैं, ठीक है। भारत रत्न के बाद सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भारत का कौन सा है? भारत रत्न। उसके बाद ये सबसे हाईएस्ट अवार्ड कंसिडर किए जाते हैं। भारत रत्न सबसे टॉप पे है, उसके बाद ये पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। तो इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज के नाम, सभी नाम तो नहीं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज के नाम मैंने आपके लिए यहाँ पर हाईलाइट जरूर कर दिए हैं। तो इसके लिए हमारे पास एक स्पेशल वीडियो भी हमारे पास आ चुकी है हमारे चैनल पर, आप वहाँ से जाकर ट्रिक्स याद कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि हमारे पास ये जो अवार्ड्स हैं ये आपने कैसे इनकी लिस्ट जो है वो याद रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर पद्म विभूषण की बात करें, शिंजो एबे जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, ओके, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं जापान के, उनको ये अवार्ड मिला है। एस बी बाला सुब्रमण्यम पोस्टमसली, मतलब कि डेथ के बाद। Eminent sculpture Sudarshan Sahu, optical fibre term use करने वाले सबसे पहले नरेंद्र सिंह कैप ने, इनकी भी अभी रिसेंटली डेथ हुई थी, तो उनको भी ये पद्म विभूषण अवार्ड जो है वो दिया गया है। पद्म भूषण की बात करें, रामविलास पासवान जिनकी अभी डेथ हुई थी, हमारे पास मिनिस्टर थे तरुण गोगोई जो कि फॉर्मर सीएम थे असम के, longest serving CM of the state, तो उनको ये अवार्ड मिले। तो ये लिस्ट आप एक बार ज़रूर नेट से पढ़ लीजिएगा, हमारी जो यूट्यूब के चैनल पर आप हमारी वीडियो जाकर देख सकते हैं, उससे भी आप ये लिस्ट जो है वो याद रख सकते हैं। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि भारत रत्न सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत का, तो मेरा क्वेश्चन यहीं से है कि भारत रत्न पहली बार कौन से ईयर में दिया गया था? सिंपल सा क्वेश्चन। हाँ जी, भारत रत्न पहली बार कौन से ईयर में दिया गया था?
सो करेक्ट आंसर है मेरे पास 1954। भारत रत्न कौन से ईयर में दिया गया था? 1954 में, ठीक है। भारत रत्न पहली बार कौन से ईयर में दिया गया था? 1954 में। नेक्स्ट हमारे पास highlight of the seventy second Republic Day. तो यहाँ पर आप याद रखिएगा student, highlight of the seventy second Republic Day. तो रिपब्लिक डे हमारे पास ऑब्जर्व किया गया और पहली बार बांग्लादेशी ट्राई सर्विसेज ने हमारे पास यहाँ पर परेड में पार्टिसिपेट किया, ठीक है, रिपब्लिक डे परेड में। क्योंकि आप देखिएगा कि बांग्लादेश ने फिफ्टियथ ईयर इंडिपेंडेंस ऑब्जर्व किया, ठीक है, तो उसी को लेकर हमने उनकी हेल्प की थी, तो इसी वजह से उनकी ट्राई सर्विसेज ने इस बार इस रिपब्लिक डे में पार्टिसिपेट किया। हमारे पास कई सारे गैलेंट्री अवार्ड्स दिए गए और टैबलू ऑफ लद्दाख, टैबलू का मतलब क्या होता है? झांकी। पहली बार लद्दाख यूनियन टेरिटरी की झांकी हमें देखने को मिली, क्योंकि आपको पता होगा लद्दाख यूनियन टेरिटरी के रूप में एग्जिस्टेंस में कब आई थी। तो हमारे पास अगर हम बात करें थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को, तो उस, यहाँ पर पहली बार उसकी झांकी जो है वो हमारे पास हमें देखने को मिली, ठीक है, सिंस इट्स फॉर्मेशन इन 2019। सेलिब्रेशन जो है बिना चीफ गेस्ट के रही। इससे लास्ट टाइम चीफ गेस्ट कब नहीं आए थे? 1966 में, ये भी आप याद रखिएगा। इससे लास्ट टाइम चीफ गेस्ट कब नहीं आए थे? 1966 में। और इस बार भी हमारे पास कोई चीफ गेस्ट नहीं थे ड्यू टू कोविड नाइनटीन। चलिए आपसे मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूं, इस बार बेस्ट टैबल्यू का अवार्ड किस स्टेट की टैबल्यू को, किस स्टेट की झांकी को मिला? बेस्ट टैबल्यू का अवार्ड हमारे पास किस स्टेट की टैबल्यू को दिया गया, किस स्टेट की झांकी को दिया गया? तो करेक्ट आंसर है स्टूडेंट उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की जो हमारे पास टैबल्यू है उसको यहाँ पर बेस्ट टैबल्यू का अवार्ड दिया गया, जिसमें हमारे पास राम मंदिर के मॉडल को दर्शाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास minimum support price for copra, ठीक है, 2021 सीजन। कोपरा का मतलब ये आप देख सकते हैं, मैंने इस, इसलिए इमेज ली है, ठीक है, हमारे यहाँ अलग अलग एरियाज में अलग अलग नाम से इसको जाना जाता है। तो यहाँ पर एक कमीशन की रिकमेंडेशन पर, ठीक है, commission for the agriculture cost prices CACP के रिकमेंडेशन पर सीसीए ने अप्रूवल दे दिया है कि एमएसपी होगा कोपरा के लिए भी, सिर्फ 2021 सीजन के लिए, 2021 के सीजन के लिए। अब आप देखिए, मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट, इंपॉर्टेंट चीज क्या है, गवर्नमेंट 22 क्रॉप्स के लिए, 22 क्रॉप्स के लिए एमएसपी प्रोवाइड करती है परमानेंटली। याद रखिएगा, गवर्नमेंट कितनी क्रॉप्स के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट कितनी क्रॉप्स के लिए एमएसपी प्रोवाइड करती है? 22 क्रॉप्स के लिए। लेकिन यहां पर कोपरा के लिए जो एमएसपी प्रोवाइड किया जा रहा है वो 2021 के सीजन के लिए प्रोवाइड किया जा रहा है, ओनली 2021 सीजन, ठीक है, परमानेंटली ये नहीं है। तो एमएसपी का मतलब minimum support price for fair average quality. तो यहां पर आप देखिएगा थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज उसको बढ़ा दिया गया है और एक हमारे पास ये रहेगा दस हजार तीन सौ पैंतीस रुपये पर क्विंटल।
2021 के सीजन के लिए। अब ये जो डिसीजन होता है कि किसी प्रोडक्ट के ऊपर एमएसपी देना है या नहीं देना, कौन डिसाइड करता है? सीसीए। सीसीए की फुल फॉर्म याद रखिएगा, cabinet committee on economic affairs. जी हाँ, फुल फॉर्म याद रखिएगा सीसीए की, cabinet committee on economic affairs. जिसके हेड कौन होते हैं, जिसको चेयर कौन करते हैं, सीसीए को चेयर कौन करते हैं, याद रखिएगा सीसीए को चेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। याद रखिएगा cabinet committee on economic affairs को कौन चेयर करते हैं? Prime minister of India. Okay, next news, India to procure 21 MiG 29 and 12 Sukhoi 30 MKI। Okay, तो यहां पर आप देखिएगा कि इंडिया जो है 21 मिग 29 फाइटर प्लेन खरीदेगा और 12 खरीदेगा सुखोई 30 एमकेआई। तो ये हमारे पास जो डील है वो इंडिया ने किसके साथ फाइनलाइज की है? रशिया के साथ, क्योंकि रशिया ही इन फाइटर प्लेन्स को बनाने का काम करता है। इसके अलावा इंडिया जो है वो अपने 59 मिग 29 एयरक्राफ्ट्स को क्या करेगा? अपग्रेड करेगा। इसमें भी हेल्प कौन करेगा? इस सब में भी हेल्प करेगा रशिया। और आपने याद रखना है इस सब में रशिया की जो डिफेंस एक्सपोर्ट आर्म है उसका एक अहम रोल रहेगा, जिसका नाम है रोजो बोरोन एक्सपोर्ट, रोजोबोरोन एक्सपोर्ट। तो कितने प्लेन्स इंडिया खरीद रहा है याद रखिएगा, तो टोटल हमारे पास ये 33 फाइटर प्लेन्स हो जाते हैं जो इंडिया प्रोक्योर करने जा रहा है। कहां से? रशिया से। टोटल 33, क्योंकि इसमें 21 मिग 29 है और 12 सुखोई 30 एमकेआई है। अगर स्टूडेंट मैं बात करूं, ये इनमें से कोई भी फाइटर प्लेन अभी फिफ्थ जनरेशन फाइटर प्लेन नहीं है। जी हाँ, इनमें से कोई भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर प्लेन नहीं है, लेकिन भारत में याद रखिएगा एचएएल नाम की जो एंटिटी है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड नाम की जो एंटिटी है, वो हमारे पास काम कर रही है fifth generation fighter plane manufacture को लेकर। वो फिफ्थ जनरेशन फाइटर प्लेन की मैन्युफैक्चरिंग को लेकर काम कर रही है। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि उस प्रोजेक्ट का नाम बताइए जिसके under HAL fifth generation fighter plane को लेकर काम कर रहा है। उस प्रोजेक्ट का नाम बताइए जिसके अंदर HAL fifth generation fighter plane को लेकर काम कर रहा है। ओके, प्रोजेक्ट का नाम है स्टूडेंट याद रखिएगा एएमसीए। प्रोजेक्ट का नाम याद रखिएगा एएमसीए। एचएएल का एक प्रोजेक्ट है एएमसीए, जिसके अंदर वो fifth generation fighter plane manufacture कर रहे हैं। एएमसीए की फुल फॉर्म है advance medium combat aircraft. Full form याद रखिएगा, मैं लिख भी देता हूं, that is advanced medium combat aircraft. ठीक है, सो ये हमारे पास वो प्रोजेक्ट है जिसके तहत एचएएल हमें बना के देगा फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट आने वाले कुछ सालों में। नेक्स्ट हमारे पास FDI in India rose by 13% in 2020। तो यहाँ पर स्टूडेंट यूनाइटेड की एक रिपोर्ट आई है। पहली बात तो आप यूनाइटेड की फुल फॉर्म याद रखेंगे, United Nation Conference on Trade and Development. तो इसने यहाँ पर क्या बताया कि 2020 में जो ग्लोबल एफडीआई है उसमें डाउनफॉल देखा गया 1990 के बाद पहली बार। 1990 के बाद 2020 में पहली बार डाउनफॉल देखा गया ग्लोबल एफडीआई में। तो यहाँ पर डिक्रीज कितना हुआ है? 42%, ठीक है, 859 बिलियन डॉलर हमारे पास एफडीआई रही 2020 में। अगर हम कंपैरिजन करें 1.5 ट्रिलियन इन 2019, तो डिक्रीज पहली बार 1990 के बाद पहली बार यहाँ पर डिक्रीमेंट देखने को मिला। लेकिन इंडिया में फिर भी एफडीआई जो है वो इंक्रीज हुई, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पर इंडिया ने 13% ज़्यादा एफडीआई रिसीव की एज कंपेयर टू 2019, ठीक है, 13% ज़्यादा एफडीआई रिसीव की। लेकिन सबसे ज़्यादा एफडीआई किसने रिसीव की? That is China. China की मैं बात करूं, China pocketed a maximum FDI of 163 billion. और देखिएगा इंडिया के कंपैरेटिवली इंडिया ने 57 बिलियन रिसीव की है, तो टेक्निकली अगर हम देखें इंडिया से 3 गुना ज़्यादा, ठीक है, इंडिया से 3 गुना ज़्यादा यहाँ पर इन्होंने एफडीआई जो है वो रिसीव की है। तो अपने आप में एक बहुत बड़ा नंबर, चाइना अभी भी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। ओके, सो एफडीआई के ये ट्रेंड्स जो हैं वो आप याद रखेंगे कि हमारे पास इंडिया ने कितना परसेंट ज़्यादा एफडीआई रिसीव की परसेंटेज वाइज, अगर हम यूनाइटेड की रिपोर्ट की बात करें, so that is how much percent, याद रखिएगा 13%। और चाइना ने मैक्सिमम एफडीआई रिसीव किया दैट इज 163 बिलियन, ठीक है, जो कि 4% इंक्रीज है, चार पिछले साल के कंपैरेटिवली 4% इंक्रीज रहा। ओके, नेक्स्ट हमारे पास ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021। देखिए student, global climate risk index क्या बताता है कि जब क्लाइमेट चेंज होगा तो उससे आपकी कंट्री के ऊपर कितना प्रभाव पड़ेगा, उसके रिस्क को कैलकुलेट किया जाता है। सो इंडिया ने अपना रिस्क, अपना जो रैंक है वो इंप्रूव किया है। अब इंडिया का जो रैंक है वो सेवंथ हो गया है, ठीक है, इंडिया का रैंक कितना हो गया? Seventh in the global climate risk index 2021। Who suffer most from the extreme weather events. तो weather related loss event in 2019 to 2000 to 2019। तो अब आप देखिएगा कि ये रिपोर्ट कौन रिलीज करता है? जर्मन वॉच। इस लिस्ट को टॉप किसने किया है? मोजाम्बिक। मोजाम्बिक टॉप पे है। इंडिया का रैंक याद रखिएगा, मोजाम्बिक के सबसे ऊपर सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा। सेकंड नंबर पे जिम्बाब्वे और थर्ड पे है बहामास। और अगर लॉन्ग टर्म में बात करें, लंबे समय टाइम पीरियड में बात करें, तो याद रखिएगा इंडिया का रैंक रहा ट्वेंटियथ। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। और मैंने आपको बताया था क्लाइमेट चेंज के बारे में जब भी बात हो, whenever we talk about climate change, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है क्लाइमेट चेंज को लेकर जब भी बात हो, दैट इज COP26, ठीक है। क्लाइमेट चेंज को लेकर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है हमारे पास? COP26, conference of parties 26, जो कि हमारे पास क्लाइमेट चेंज को लेकर होने वाला एक इवेंट है 2021 में, जो कि कहाँ होगा? ग्लासगो स्कॉटलैंड में। याद रखिएगा क्लाइमेट चेंज को लेकर इस बार जो सबसे बड़ी मीटिंग है 2021 की, उसका नाम है COP26, जो कि कहाँ होगी हमारे पास? जो होगी हमारे पास ग्लासगो में, and Glasgow is in Scotland. Next हमारे पास new MDs of SBI, State Bank of India. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जब मैं बात करता हूं student, State Bank of India ने अपने यहां पर दो नए हमारे पास एमडीज को अपॉइंट किया है, स्वामीनाथन जनाकृष्णन और अश्विनी कुमार तिवारी। तो ये नए दो एमडीज हैं हमारे पास अगले तीन साल के लिए जो एसबीआई में काम करेंगे। इनकी अप्रूवल की है बैंक बोर्ड ब्यूरो ने। सो बैंक बोर्ड ब्यूरो जो है हमारे पास वो हमारा रिकमेंडेशन देता है, अप्रूवल देता है जो पब्लिक सेक्टर बैंक है उनमें बड़ी पोजीशंस को लेकर। बैंक बोर्ड ब्यूरो के चेयरमैन कौन है? भानु प्रताप शर्मा। याद रखिएगा Bhanu Pratap Sharma, chairman of bank board bureau. और अगर हम बात करें स्टूडेंट यहां पर एसबीआई की, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भारत का सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर बैंक है, जिसको पहले किस नाम से जाना जाता था? इसको पहले जाना जाता था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से। जी हाँ, याद रखेंगे, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से इसको जाना जाता था। ठीक है, 1955 में इसकी नेशनलाइजेशन हुई और बाद में ये बना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, who is the current chairman of SBI? बहुत आसान क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। हाँ जी, chairman of SBI, State Bank of India. Okay, तो याद रखिएगा स्टूडेंट, चेयरमैन ऑफ एसबीआई हमारे पास कौन है? रजनीश कुमार। जी हाँ, याद रखिएगा, chairman of SBI Rajnish Kumar. Okay, चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ आगे बढ़ते हैं। IGR report, India justice report 2020। तो महाराष्ट्र जो है वो टॉप स्पोर्ट उसने अटेन किया है for better justice delivery. Better justice delivery में हमारे पास टॉप स्टेट कौन सी रही? महाराष्ट्र। बड़ी स्टेट्स की जब मैं बात करूं, ठीक है, सेकंड नंबर पर हमारे पास तमिलनाडु, ठीक है, जहां पर पॉपुलेशन हमारे पास एक करोड़ से ज़्यादा है। और अगर हम बात करें छोटी स्टेट्स में, तो छोटी स्टेट्स में टॉप किसने किया है? त्रिपुरा ने। तो ये हमारे पास रिपोर्ट किसने रिलीज की? टाटा ट्रस्ट ने। तो याद रखिएगा इंडिया जस्टिस रिपोर्ट, ठीक है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जो है वो हमारे पास किसने रिलीज की 2020? That is release by Tata Trust. बड़ी स्टेट्स में हमारे पास टॉप किसने किया? बड़ी स्टेट में टॉप किया हमारे पास किसने? महाराष्ट्र ने। और छोटी स्टेट्स में टॉप किया हमारे पास त्रिपुरा ने। अगर हम बात करें स्टूडेंट हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, इनका मेन हमारे पास रोल रहता है जब भी हम बात करते हैं किसकी? जस्टिस की। और भारत में सेंट्रल लेवल पर जस्टिस का जो काम है, मतलब कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो कहा गया है कि गार्डियन कौन है हमारे पास, गार्डियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहा जाता है? तो सुप्रीम कोर्ट को कहा जाता है गार्डियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, गार्डियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहा जाता है? सुप्रीम कोर्ट को। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि सुप्रीम कोर्ट में राइट नाउ अगर करंट सिनेरियो के अकॉर्डिंग देखें, मैक्सिमम कितने जजेस हो सकते हैं? मैक्सिमम जजेस strength in Supreme Court of India, maximum जजेस strength in Supreme Court of India.
ओके, करेक्ट आंसर है thirty three plus one, correct answer है थर्टी थ्री प्लस वन, ठीक है। So one here chief justice of India, तो थर्टी थ्री प्लस वन हमारे पास टोटल जजेस की स्ट्रेंथ हो सकती है कहाँ पर, सुप्रीम कोर्ट में। और स्टूडेंट्स मेरे से ना थोड़ा सा यहाँ पे गलती हो गई, आ, मैंने रजनीश कुमार, रजनीश कुमार को बोल दिया गलती से, तो दिनेश कुमार है चेयरमैन, याद रखिएगा दिनेश कुमार है हमारे पास चेयरमैन ऑफ एसबीआई। मैंने गलती से जल्दी जल्दी में रजनीश कुमार बोल दिया, सॉरी फॉर दैट, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास UN release finding of people climate report. तो लोगों की जजमेंट को लेते हुए, लोगों के बारे, लोगों से बातचीत करते हुए, उनके ओपिनियन लेते हुए यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, उसने रिलीज किया है result of people climate report, जहां पर उन्होंने लोगों के ओपिनियन के बारे में जानने की कोशिश की और 1.2 मिलियन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया सर्वे में, जिसमें से चौंसठ परसेंट ने बिलीव किया कि क्लाइमेट चेंज एक ग्लोबल इमरजेंसी है। बाकी लोगों को लगता है डोनाल्ड ट्रंप की तरह कि क्लाइमेट चेंज कोई इमरजेंसी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। So in India 44% of the respondent voted for the conservation of forest land and effective policy to mitigate climate change. तो क्लाइमेट चेंज को रोकना चाहते हैं लगभग 44% इंडियंस। ऑल द स्टूडेंट इसमें से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी कम है, लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन जो आप याद रख सकते हैं कि पीपल क्लाइमेट रिपोर्ट किसने रिलीज किया, तो याद रखिएगा that is United Nation Development Programme, क्योंकि यूएन की ऐसी रिपोर्ट्स जो होती हैं उनमें भले ही ज़्यादा कुछ रेलिवेंट ना हो, लेकिन उनको लेकर क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास corruption perception index CPI 2020 corruption perception index India का जो रैंक है वो रहा 86 विद अ स्कोर ऑफ 40। हमारे पास जो वर्ल्ड की लीस्ट करप्टेड कंट्रीज रही, लीस्ट करप्टेड कंट्रीज हमारे पास कौन सी रही, न्यूजीलैंड एंड डेनमार्क, ठीक है। इंडिया का जो रैंक रहा वो रहा 86, इंडिया का जो रैंक रहा वो रहा 86, ठीक है। जब हम बात करते हैं करप्शन परसेप्शन इंडेक्स की, तो यहां पर अगर हम देखें सोमालिया और साउथ सूडान वर्ल्ड की सबसे मोस्ट करप्टेड कंट्री रही। ऑल दो इंडिया को भी अभी बहुत कुछ सुधारने की जरूरत है, अगर उसे यहाँ पर चीज़ों को सही लेवल पर लेके आना है तो करप्शन को काफ़ी हद तक हमें इंडिया में कम करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम देखें रैंकिंग अभी भी इंडिया की काफ़ी ज़्यादा पीछे है और रैंकिंग के अंदर काफ़ी बड़े लेवल पर सुधार की ज़रूरत है। अब ये अगर मैं बात करूं, ये रैंकिंग कौन रिलीज करता है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था है जो ये करप्शन परसेप्शन इंडेक्स लॉन्च करती है, सीपीआई लॉन्च करती है Transparency International. Where is the headquarter of Transparency International? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, where is the headquarter of Transparency International जो रिलीज करती है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स हर साल।
ओके, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ देखने को मिलेगा स्टूडेंट? इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा बर्लिन जर्मनी में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ देखने को मिलेगा? Berlin Germany. Okay next student, Business Standard banker of the year. तो जो हमारे पास फेडरल बैंक के हमारे पास, अ, यहाँ पर एमडी और सीईओ हैं जिनका नाम है श्याम श्रीनिवासन। तो श्याम श्रीनिवासन को हमारे पास यहाँ पर, अ, कंसिडर किया गया है as a banker, standard banker of the year, ठीक है, business standard banker of the year. तो ये हमारे पास चलाते हैं किस बैंक को? फेडरल बैंक को। तो फेडरल बैंक की बात करें तो 1931 में, 1931 में ये बैंक एस्टेब्लिश हुआ था एज त्रावणकोर फेडरल बैंक। बाद में हमारे पास इसको नाम सिर्फ दे दिया गया फेडरल बैंक, ठीक है। तो याद रखिएगा स्टार्टिंग में इसका नाम त्रावणकोर फेडरल बैंक था और अब इसको किस नाम से जाना जाता है? ओनली फेडरल बैंक के नाम से, ठीक है। अब इसको सिर्फ फेडरल बैंक के नाम से हम जानते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको जो बताना चाहूँगा कि इसका जो हेडक्वार्टर है वो कोची केरला में है, ठीक है। कोची केरला में आपको देखने को मिलेगा इसका हेडक्वार्टर। और इसके जो एमडी एंड सीईओ हैं उस श्री श्याम श्रीनिवासन, उनको, अ, डिक्लेयर किया गया है business standard banker of the year. ये जो हमारे पास फेडरल बैंक के स्टूडेंट जानते हो किस लिए फेमस है? इसमें तकरीबन तकरीबन 15 लाख एनआरआईज ने अकाउंट खुलवाया हुआ है। तो एनआरआईज जो हैं वो काफ़ी हद तक इस बैंक को पसंद करते हैं और मैक्सिमम अगर किसी बैंक के अगर दूसरे बैंक के कंपैरिजन हम देखें तो मैक्सिमम अकाउंट्स आपको देखने को मिलेंगे एनआरआईज के फेडरल बैंक के साथ। Okay, last news for the day, Tejas visual intelligence took okay and वो पोर्टल। तो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो है उसने हमारे पास, अ, ministry of electronics and, uh, IT के, ministry of electronics and IT के अंडर उसने 25 साल अपने हमारे पास कंप्लीट कर लिए हैं। और तेजस उसने एक टूल लॉन्च किया है, अ विजुअल इंटेलिजेंस टूल, जो कि डाटा एनालिसिस प्रोवाइड करेगा गवर्नमेंट को। डाटा एनालिसिस, अब देखिए तेजस क्या है, ए विजुअल इंटेलिजेंस टूल। इसको तेजस फाइटर प्लेन से कन्फ-, यहाँ पर कंफ्यूज मत कीजिएगा। और फिर हमारे पास एक पोर्टल है, वर्क फ्रॉम एनीवेयर पोर्टल, ताकि जो एम्प्लॉयज हैं वो कहीं से भी काम कर सकें। तो याद रखिएगा कि डब्ल्यू ए डब्ल्यू ये वर्क फ्रॉम एनीवेयर पोर्टल है और तेजस क्या है, अब विजुअल इंटेलिजेंस टूल है, जिसको किसने बनाया है हमारे पास, नेशनल इंफॉर्मेटिक, अ, सेंटर ने, ठीक है। और ये किसके अंडर आता है, under the ministry of electronics and IT. Okay, तो ये, अ, पॉइंट्स जो है वो गड़बड़ ना हो जाए तो इसलिए स्पेशली मेंशन किया गया है, क्योंकि तेजस हमारे पास फाइटर प्लेन भी है जिसको बनाने का काम कौन करता है, एच ए एल, ठीक है, जिसके बारे में अभी रिसेंटली हमने लास्ट लेक्चर में बात की थी। तो ये थे स्टूडेंट लास्ट वीक की इंपॉर्टेंट न्यूज़। आशा करता हूँ आपको सब अच्छे से समझ आया होगा। हमसे जुड़े रहिए, do subscribe our channel. Thank you, have a nice day.